स्वागत है साथियों आपके अपने ही चैनल MASTERMIND पे। साथियों, ये सीरीज है GK/GS का, जो आगामी आपके आने वाले कोई भी एग्जाम हो, रेलवे, SSC, bank या बीपीएससी या सचिवालय सहायक या बिहार अमीन, यानी कि आपका कोई भी प्रतियोगी परीक्षा आगामी आने वाला हो, उसमें साथियों बहुत फ़ायदा करेगा। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और जो साथी हमारे चैनल पर नए हैं मेरे दोस्तों, इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। कहा जा रहा है कि मेलबर्न क्रिकेट क्लब यानी कि एमसीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो साथियों, पहला ऑप्शन दे रखा है वाशिंगटन, दूसरा ऑप्शन दे रखा है लंदन और तीसरा ऑप्शन दे रखा है बीजिंग और चौथा ऑप्शन दे रखा है सिडनी। तो मित्रों, इसका सही जवाब क्या होगा, जरा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए इसका आंसर क्या होगा। जवाब देने का आप लोग काम कीजिए, बताइए एमसीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है। तो मित्रों, एमसीसी का मुख्यालय लंदन में स्थित है मित्रों। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। देखिए, एमसीसी जो है इसकी स्थापना सत्रह सौ सतासी में हुई थी, ठीक है। अब ये आईसीसी के अंतर्गत कार्य करता है, ठीक है। इसको अब समाप्त कर दिया गया है, जितना इसका कार्य है अब आईसीसी के अंतर्गत कार्यभार होता है। तो नेक्स्ट प्रश्न है की तरफ हम बढ़ते हैं। कहा जा रहा है किस ब्रिटिश सरकार सुधार द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता मिली? किस ब्रिटिश सरकार सुधार द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता मिली? पहला ऑप्शन दे रखा है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा, दूसरा ऑप्शन भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ के द्वारा, तीसरा ऑप्शन भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा और चौथा ऑप्शन दे रखा है अठारह सौ अंठावन में रानी की उद्घोषणा। तो साथियों, इसका राइट जवाब क्या होगा, इसका क्या आंसर होगा, जरा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। लजाइए शर्माइए मत, फटाफट कीजिए। कमेंट नहीं कीजिएगा तो कैसे पता चलेगा कि आपका जवाब क्या था। चलिए इसका जवाब देने का आप लोग काम कीजिए। तो किस ब्रिटिश सरकार सुधार द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता मिली थी, बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो मित्रों, भारत सरकार जो है अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता मिली थी। तो इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा। देखिए, जब भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस की जब बात आती है तो इसमें जो है अनुच्छेद कितना है, तीन सौ इक्कीस, ठीक है, याद रखिएगा। और अनुसूचियां कितनी है, तो दस अनुसूचियां है, ठीक है।
इस जो है अधिनियम की विशेषता बहुत है। अखिल भारतीय संघ है, इसके अंतर्गत आता है आपका एक प्रांतीय स्वतंत्रता भी आता है, केंद्र में द्वैध शासन की स्थापना भी आती है। तो इस तरह के जो है इसकी विशेषता बहुत है। भारत सरकार परिषद का अंत इसी के अंतर्गत हुआ, ब्रिटिश शासन की सर्वोच्चता जो है इसी के अंतर्गत आता है। तो बहुत सारा विशेषता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कृपया ध्यान देने का आप लोग काम कीजिएगा और साथियों पूरा वीडियो को देखिए, लास्ट तक जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे है बुद्ध से है। कहा जा रहा है कि बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था, जरा आप लोग बताइए। पहला ऑप्शन सिद्धार्थ, दूसरा ऑप्शन चन्ना और तीसरा ऑप्शन शुद्धोधन और चौथा ऑप्शन कंठक। तो बताइए आप लोग बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था, जवाब देने का आप लोग काम कीजिए, जवाब दीजिए मित्रों। तो साथियों बुद्ध का वास्तविक नाम सिद्धार्थ था, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा। लेकिन हम लोग बुद्ध से और सारा एक्स्ट्रा फैक्ट जानने का काम करेंगे, ध्यान दीजिएगा। बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया भी कहा जाता है, ठीक है ना, एशिया का ज्योति पुंज इसी को कहा जाता है बुद्ध को। इनका जन्म जो है पंद्रह सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कहाँ हुआ था, तो लुम्बिनी में, जो नेपाल में पड़ता है, ठीक है। और इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व अस्सी वर्ष की अवस्था में कुशीनगर, देवरिया, उत्तर प्रदेश यानी कि भारत में हो गई थी। और देखिए इनके पुत्र का नाम राहुल था, ये भी याद रखिएगा। इनकी धर्मपत्नी राजकुमारी यशोधरा थी, पिता शुद्धोधन था इनका, पिता का नाम यही शुद्धोधन, ठीक है, याद रखिएगा। और माता का नाम माया देवी था। तो बुद्ध से इतना सारा फैक्ट था, आप लोग याद रखने का काम करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा मित्रों, ध्यानपूर्वक सुनिए और जवाब भी दीजिए आप लोग। बहुत से मित्र हैं जो देखते हैं लेकिन जवाब नहीं देते हैं, तो इससे आप ही लोगों को घाटा है। जवाब देने का आप लोग काम कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, कहा जा रहा है कि यदि किडनी ठीक से कार्य नहीं कर रही है तो उसमें यूरिया की अतिरिक्त मात्रा इकट्ठी हो जाती है। किडनी यानी कि इसको हम लोग गुर्दा भी बोलते हैं, वृक्क भी बोलते हैं, इंग्लिश में इसको किडनी बोलते हैं और हिंदी में गुर्दा बोलते हैं। चलिए, तो किडनी ठीक से कार्य नहीं कर रही है तो उसमें यूरिया की अतिरिक्त मात्रा इकट्ठी हो जाती है, यह स्थिति कहलाती है। तो यूरिया की मात्रा इकट्ठी हो जाती है तो यह स्थिति क्या कहलाएगी, जवाब देना है आपको। पहला ऑप्शन ध्यानपूर्वक देखिएगा और सुनिएगा भी, सत्वक वृक्क शोध, दूसरा गुर्दा खराब हो जाना, तीसरा गुर्दे की पथरी या यूरेमिया। तो यह स्थिति क्या कहलाएगी, जरा मेरे प्यारे साथियों इसका जवाब दीजिए। तो आप लोग, हम वेट कर रहे हैं आपके आंसर का, जवाब दीजिए।
क्या होगा इसका आंसर? तो साथियों ऐसी स्थिति को हम लोग यूरीमिया कहते हैं। तो इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अब देखिए किडनी का जो है अध्ययन नेफ्रोलॉजी में किया जाता है, याद रखिएगा। लेकिन डॉक्टर को इसको क्या बोलते हैं? नेफ्रोलॉजिस्ट बोलते हैं। इसका कलर कैसा होता है? रेडिश ब्राउन होता है, इतना याद रखिएगा आप लोग। इसका वजन अगर पूछे तो कितना होता है? 170 ग्राम होता है। और आकार कैसा होता है? तो सोयाबीन की तरह होता है, जो दाना होता है ना सोयाबीन के इस तरह होता है, ठीक है, इतना याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। ध्यानपूर्वक सुनिए और बनाते चलिए, जवाब दीजिए मित्रों। आप लोग देखते हैं लेकिन जवाब नहीं देते हैं। चलिए इसका आंसर भी बताइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन का। कमेंट कीजिए मित्रों, सुंदर सुंदर आंखों से देख रहे हैं तो कमेंट कीजिए मित्रों। चलिए प्यारे साथियों देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहा जा रहा है कि वर्तमान में राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? अभी पूछा जा रहा है प्रेजेंट टाइम में, ठीक है। पहला ऑप्शन दो सौ दो सौ पैंतालीस, दूसरा ऑप्शन दो सौ पच्चीस और तीसरा ऑप्शन दे रखा है दो सौ पैंतीस और चौथा ऑप्शन है दो सौ पैंसठ। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा जरा आप लोग बताएं, इस क्वेश्चन का जवाब दें। तो साथियों वर्तमान में अभी राज्यसभा सदस्यों की संख्या दो सौ बताइए पैंतालीस है मित्रों। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा, ठीक है। राज्यसभा को उच्च सदन भी कहा जाता है और अधिकतम पूछे तो याद रखिएगा 250, ठीक है। अधिकतम पूछे तो इस बात को याद रखिएगा। और उपसभापति कौन है आपके, बताइए, जवाब दीजिए। उपराष्ट्रपति होते हैं जो अभी वेंकैया नायडू है, और उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह है जेडीयू के, जदयू के, ठीक है। और सदन के नेता कौन है तो याद रखिएगा थावरचंद गहलोत जो कि भाजपा से है। विपक्ष के नेता कौन है तो गुलाम नबी आजाद है जो कि कांग्रेस से है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि प्रसिद्ध जो है चेरा बंदरगाह, ठीक है, मुजिरी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? पहला ऑप्शन कर्नाटक, दूसरा ऑप्शन गोवा और तीसरा ऑप्शन है तमिलनाडु और चौथा ऑप्शन है केरल। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा जरा आप लोग बताने का काम करें, बताइए। प्रसिद्ध चेरा बंदरगाह मुजरी किस राज्य में स्थित है? तो साथियों मुजरी जो है केरल में स्थित है। तो इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और एक चीज और यहाँ से आप लोग जान सकते हैं, केरल अगर पूछे तो इसकी राजधानी कहाँ है? तिरुवनंतपुरम, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ के सीएम पिनाराई विजयन है।
और यहाँ विधानसभा सीटों की संख्या 140 है और राज्यसभा सीटों की संख्या 9 है और लोकसभा सीटों की संख्या 20 है। अगर कर्नाटक की बात किया जाए साथियों तो वहाँ के सीएम बी एस येदियुरप्पा है और राज्यपाल वजुभाई वाला है, राज्यपाल वजुभाई वाला है। और विधानसभा की सीट की अगर बात किया जाए तो 225 है और विधान परिषद की 75 है और राज्यसभा सीटों की संख्या 12 है और लोकसभा सीटों की संख्या 28 है। अगर गोवा की बात किया जाए तो इसकी राजधानी कहाँ है? पणजी है। यहाँ के सीएम प्रमोद सावंत है जो कि बीजेपी से है और राज्यपाल मृदुला सिन्हा है और विधानसभा सीटों की संख्या 40 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 1 है, लोकसभा सीटों की संख्या 2 है। अगर वहीं हम तमिलनाडु की बात करते हैं तो बताइए यहाँ की कैपिटल क्या है? चेन्नई है और यहाँ के सीएम के पलानीस्वामी है, याद रखिएगा स्वामी जी को। और राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित है। विधानमंडल एक सदनीय है। विधानसभा सीटों की संख्या अगर बात किया जाए तो 235 है, ठीक है। कहाँ की? तमिलनाडु की। राज्यसभा के बता दीजिए 18 सीटें हैं और लोकसभा की उनचालीस सीटें हैं। तो इस सब भी फैक्ट आप लोग याद रखने का काम कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के प्रावधान को कहाँ के संविधान से लिया गया है? पहला ऑप्शन ध्यानपूर्वक सुनिएगा, जापान के संविधान से, दूसरा ऑप्शन चीन के संविधान से, तीसरा ऑप्शन संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से और चौथा ऑप्शन यूनाइटेड किंगडम के संविधान से। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा जरा आप लोग बताने का काम करें, कहाँ से लिया गया है? तो साथियों संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। राइट आंसर मित्रों ऑप्शन नंबर आपका सी होगा, संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, ध्यानपूर्वक सुनिएगा और बनाने का काम भी कीजिए आप लोग। चलिए, कहा जा रहा है कि अनिश्चितकालीन स्थगन के संदर्भ में साइन डाई शब्द का क्या अर्थ होता है? दो घंटे के लिए या आधे दिन के लिए या अनिश्चित काल के लिए या एक घंटे के लिए? तो मेरे प्रिय साथियों इसका जवाब दीजिए आप लोग कि अनिश्चितकालीन स्थगन के संदर्भ में साइन डाई शब्द का अर्थ क्या होता है? दो घंटे के लिए या आधे दिन के लिए या अनिश्चित काल के लिए या एक घंटे के लिए? तो मित्रों इसका राइट आंसर क्या होगा जरा आप लोग बताएं। तो साथियों साइन डाई शब्द का अर्थ होता है क्या चीज? अनिश्चित काल के लिए। किसके संदर्भ में? तो अनिश्चितकालीन स्थगन के संदर्भ में, याद रखिएगा। तो मित्रों इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं।
कहा जा रहा है यूरेशिया के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को क्या कहलाते हैं? डाउन्स या स्टेपी या वेल्डस या पंपास। तो यूरेशिया के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को क्या कहते हैं, जरा आप लोग जवाब देने का काम करें। जवाब दीजिए मित्रों, प्यारे साथियों, जवाब दीजिए। इससे क्या होगा, आपको और जो है दिक्कत नहीं होगा। लजाइए शर्माइए मत, कितना लजाइएगा, जवाब देने का आप लोग काम कीजिए, कमेंट कीजिए। तो यूरेशिया के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को क्या कहते हैं बताइए? स्टेपी कहा जाता है मित्रों। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, ध्यान देने का आप लोग काम कीजिएगा। चलिए, कहा जा रहा है कि अपने विश्व प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शहर माना जाता है? चिदम्बरम माना जाता है या तंजावुर माना जाता है या तिरुपति माना जाता है या मदुरई माना जाता है? तो साथियों इसका आंसर क्या होगा, जरा आप लोग बताने का काम करें। बताइए, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पे है, किस शहर में है, बताने का काम करें आप लोग। तो साथियों कहाँ है? मदुरई में है। तो इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। चलिए, बहुत अच्छा जवाब आ रहा है आप लोग का। चलिए बहुत अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, डॉक्टर वर्गीज कुरियन को कहा जाता है या डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है या डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को कहा जाता है या डॉक्टर सी एन राव को कहा जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इसका आंसर क्या होगा, जरा आप लोग बताइए। तो तो श्वेत क्रांति का जनक भारत में, याद रखिएगा, भारत में श्वेत क्रांति का जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन को कहा जाता है और भारत में हरित क्रांति का जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। लेकिन विश्व लेवल पर पूछे हरित क्रांति का जनक तो याद रखिएगा नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ये भारत के राष्ट्रपति थे ग्यारहवें, और डॉक्टर सी एन राव ये रसायन शास्त्र थे, इनको भारत रत्न भी मिला हुआ है, पद्मश्री भी मिला हुआ है। ध्यान रखने का काम कीजिएगा। तो यहाँ इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा, doctor Verghese Kurien. Next question की तरफ हम बढ़ते हैं, आप लोग भी बनाने का काम कीजिए मित्रों। चलिए, कहा जा रहा है कि क्या भारत में एक नए राज्य का निर्माण हो सकता है? आप लोग सोचिएगा इस क्वेश्चन को, ध्यान देने का काम कीजिए। चलिए दोस्तों, क्या भारत में एक नए राज्य का निर्माण हो सकता है? संविधान संघीय नहीं है, ऑप्शन नंबर बी में कहा जा रहा है यह संविधान के अनुसार नहीं हो सकता है। ऑप्शन नंबर सी में कहा जा रहा है यह संविधान के अनुसार हो सकता है, और ऑप्शन नंबर डी में कहा जा रहा है संविधान में इस संबंध में कोई प्रावधान नहीं है। तो साथियों इसका क्या आंसर होगा, जरा आप लोग बताने का काम करें। क्या भारत में एक नए राज्य का निर्माण हो सकता है? बताइए।
तो साथियों हाँ हो सकता है, यह संविधान के अनुसार हो सकता है। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यह संविधान के अनुसार हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक का संबंध महिला बैडमिंटन खेल से है। अब चार गो ऑप्शन दे दिया है मित्रों, अब बताना है आपको कि किसका संबंध महिला बैडमिंटन खेल से है। बताइए आप लोग। पहला ऑप्शन वेलिंगटन कप, दूसरा ऑप्शन वॉकर कप, तीसरा ऑप्शन उबेर कप और चौथा ऑप्शन थॉमस कप। तो सही जवाब क्या होगा, जरा आप लोग जवाब दीजिए, बताइए, बताने का काम कीजिए मित्रों। तो साथियों महिला बैडमिंटन कप, महिला बैडमिंटन खेल का संबंध उबेर कप से है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। देखिए मित्रों, ये जो आप सीरीज कर रहे हैं आपके आगामी आने वाले रेलवे की भर्ती परीक्षा हो या किसी भी प्रकार की भर्ती परीक्षा हो, उनमें बहुत मदद करेगा आपको। आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और इस वीडियो को आप अपने सारे दोस्तों में भी शेयर करने का काम कीजिए मित्रों, और कमेंट कीजिए, बनाइए। चलिए, कहा जा रहा है कि केंद्र शासित प्रदेश पांडिचेरी का नाम बदलकर पुदुचेरी किस वर्ष किया गया? पहला ऑप्शन है आपके स्क्रीन पे है 2006, दूसरा ऑप्शन 2002 और तीसरा ऑप्शन दे रखा है 2008 और चौथा ऑप्शन दे रखा है 2000। तब अब आप यहाँ बताइए कि पांडिचेरी का नाम पुदुचेरी बदलकर किस वर्ष किया गया? जवाब देने का आप लोग काम कीजिए, बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो साथियों केंद्र शासित प्रदेश जो आपका पुदुचेरी है, तो इसका नाम पांडिचेरी पहले था, तो इसका नाम पुदुचेरी 2006 में छह में जो है बदला गया, तब जाकर के इसका नाम पुदुचेरी हो गया। तो साथियों इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा, याद रखिएगा। और यहाँ राज्यसभा सीटों की संख्या एक है, लोकसभा सीटों की संख्या एक है और उच्च न्यायालय मद्रास उच्च न्यायालय है, गलती मत कीजिएगा यहाँ। इसका जो है उच्च न्यायालय कहाँ है? तो मद्रास से उच्च न्यायालय है, इतना याद रखिएगा। और यहाँ के उपराज्यपाल अभी जो है किरण बेदी है और सीएम वी नारायण स्वामी है कांग्रेस के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि सरकारी आय का राष्ट्रीय योजना से अधिक अतिरिक्त व्यय कहलाता है। कौन सा व्यय कहलाएगा भाई? चलिए, मुद्रा स्फीति कर या मुद्रा स्फीति अंतराल या मुद्रा स्फीति स्पाइरल या अपस्फीति अपस्फीति अंतराल। तो सरकारी आय का राष्ट्रीय योजना से अधिक अतिरिक्त व्यय क्या कहलाता है? बताने का आप लोग काम करें, क्या होगा इसका सही जवाब मित्रों बताइए। तो साथियों राष्ट्रीय आय का, सरकारी आय का राष्ट्रीय योजना से अधिक अतिरिक्त व्यय क्या कहलाएगा? मुद्रास्फीति अंतराल कहलाएगा। तो मित्रों इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर है, कहा जा रहा है कि एक वर्ष में बजट सत्र की अवधि कितनी होती है? पहला ऑप्शन फरवरी से मई, दूसरा ऑप्शन दे रखा है जून से अगस्त, और तीसरा ऑप्शन दे रखा है मार्च से जून, और चौथा ऑप्शन है फरवरी से जून। तो साथियों इसका क्या आंसर होगा, जरा आप लोग बताने का काम करें। एक वर्ष में बजट सत्र की अवधि कितनी होती है? तो साथियों फरवरी से मई होती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि क्राउच स्टार्ट किस प्रतिस्पर्धा से संबंधित शब्द है? इस क्वेश्चन का आप लोग बनाइए। पहला स्प्रिंट, दूसरा बैडमिंटन, तीसरा चेस और चौथा टेबल टेनिस। तो मित्रों इसका क्या आंसर होगा, जरा आप लोग बताएं। क्राउच स्टार्ट किस प्रतिस्पर्धा से संबंधित शब्द है? जवाब देने का काम करें आप लोग। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्राउच जो है स्टार्ट प्रतिस्पर्धा संबंधित शब्द किससे है? तो स्प्रिंट से है। याद रखिएगा, इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है कि डैश डैश नियत विभव वाला एक ऐसा तल है जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान नियत होता है। पहला ऑप्शन सांख्यिक विभव तल, दूसरा ऑप्शन बहुविभव तल और तीसरा ऑप्शन समसंख्य तल और चौथा ऑप्शन दे रखा है समविभव तल। तो साथियों इसका क्या आंसर होगा, जरा आप लोग बताएं। बताइए दोस्तों, कमेंट कीजिए। हाँ बताइए, आपको बहुत अच्छा आ रहा है कमेंट, कमेंट कीजिए। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? समविभव तल, ऑप्शन नंबर आपका डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि जब दोलक पर आरोपित प्रेरक बल दोलक की वास्तविक आवृत्ति के बराबर हो जाता है तो दोलक के आयाम में हुई वृद्धि क्या कहलाती है? पहला प्रेरित आवृत्ति, दूसरा अनुनाद, तीसरा मुक्त आयाम और चौथा प्रेरित आयाम। तो साथियों बताइए आप लोग इसका क्या आंसर होगा। जब दोलक पर आरोपित प्रेरक बल दोलक की वास्तविक आवृत्ति के बराबर हो जाता है तो दोलक के आयाम में हुई वृद्धि अनुनाद कहलाता है मित्रों। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा साथियों। चलिए, हाँ बहुत अच्छा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर है, कहा जा रहा है कि अरबी शब्द खरीफ का अर्थ क्या है? अब तो बताइए आप लोग, बताइए साथियों। देखिए बहुत हम बोल दिए ना, आपके आगामी आने वाले जितनी परीक्षाएं हैं, या बीपीएससी हो उसमें भी फायदा करेगा, BSSC हो उसमें भी फायदा करेगा, बिहार अमीन की परीक्षाएं आने वाली है उसमें भी फायदा करेगा। तो वीडियो को देखिए और बनाने का काम कीजिए आप लोग। अरबी शब्द खरीफ का अर्थ क्या है? पहला सर्दी, दूसरा पतझड़, तीसरा गर्मी, चौथा बसंत। तो साथियों इसका क्या आंसर होगा जरा आप लोग बताएं। तो साथियों अरबी शब्द खरीफ का अर्थ होता है, बताइए, पतझड़। तो मित्रों इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आप लोग भी चलिए। कहा जा रहा है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली का पुनर्गठन लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के रूप में कब हुआ? उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ, या उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ, या उन्नीस सौ संतानवे में हुआ, या दो हज़ार में हुआ? अब तो बताइए डीलर महोदय जी, बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो साथियों सार्वजनिक वितरण प्रणाली के रूप में कब हुआ पुनर्गठन? उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ, या उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ, या उन्नीस सौ संतानवे में हुआ, या दो हज़ार में हुआ? तो साथियों इसका जवाब क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा, जरा आप लोग बताने का काम करें, बताइए। तो साथियों इसका राइट आंसर उन्नीस सौ संतानवे में हुआ, तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। सुन रहा है डीलर जी? चलिए कहा जा रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से दुधारू पशुओं की नस्ल कौन सी है? अब यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दे रखा है दुधारू पशु का, समझे? तो उसका कौन सा नस्ल है बताना है। हलीकार है, नागौरी है, या साहिवाल है, या कठियावाड़ी है? कौन जो है दुधारू पशुओं का नस्ल है बताइए। साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा जरा आप लोग बताने का काम करें। तो साथियों दुधारू पशुओं की नस्ल आपका साहिवाल है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि मोरक्को का यात्री इब्न बतूता किसके शासन काल में भारत आया? अब तो बताइए, हिस्ट्री से क्वेश्चन है मित्रों, बहुत आप लोग इतिहास पढ़ते हैं, बताने का काम कीजिए आप लोग। पहला ऑप्शन बलबन, दूसरा मोहम्मद बिन तुगलक, तीसरा फिरोज शाह तुगलक और चौथा अलाउद्दीन खिलजी। तो साथियों इसका क्या जवाब होगा जरा आप लोग बताएं। मोरक्को का यात्री जो था आपका इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो साथियों यह मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। हाँ हाँ, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आपका जवाब बहुत अच्छा आ रहा है। चलिए जीवित प्राणियों में रासायनिक बॉन्ड्स के रूप में ऊर्जा के भंडार पाए जाते हैं। ऊर्जा के यह रसायन कहलाते हैं। क्या कहलाएंगे? मेटाबॉलिज्म कहलाएंगे या डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल कहलाएंगे या एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहलाएंगे या राइबोन्यूक्लिक अम्ल कहलाएंगे। तो साथियों इसका क्या आंसर होगा, जरा आप लोग बताने का काम करें। जीवित प्राणियों में रासायनिक बॉन्ड्स के रूप में ऊर्जा के भंडार पाए जाते हैं, ऊर्जा के यह रसायन क्या कहलाते हैं? तो साथियों ऊर्जा के यह रसायन एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहलाते हैं। तो साथियों इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। तो हम लोग आज का लास्ट क्वेश्चन बनाने का काम करते हैं, आप लोग भी जवाब देने का काम कीजिएगा। चलिए, कहा जा रहा है जो आपके स्क्रीन पर है क्वेश्चन 25 नंबर कि दक्षिण अमेरिका का कौन सा देश चारों ओर से धरती से घिरा हुआ है? पैराग्वे या वेनेजुएला या तीसरा ऑप्शन उरुग्वे और चौथा ऑप्शन ब्राजील। तो साथियों इसका क्या जवाब होगा, जरा आप लोग जाइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आपके जवाब का हमें इंतजार रहेगा। इस क्वेश्चन का जवाब हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे। जो साथी हमारे चैनल पर नए हैं आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को आप अपने सारे ग्रुप में, सारे सोशल मीडिया में जरूर शेयर कर दें, ताकि वे भी आपके जो दोस्त तैयारी कर रहे हैं किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा का तो वे देख सकें। और मैं MASTERMIND चैनल के माध्यम से आप लोगों से बार-बार विनती गुजारिश करना चाहूँगा कि आप लोग घर में ही रहें और अपनी हाथों को बार-बार साबुन से धोते रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।